आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं, अगर आपके पास भी है वीवो का फ़ोन और उसमें Net Nahi Chal Raha Hai तो इसको हम ठीक कैसे करें, आइए जानते हैं। इसके लिए सबसे पहला तरीका है अपने फ़ोन में इसके लिए सबसे पहला तरीका है अपने फ़ोन को एक बार बंद करके चालू करें, यानी कि रीस्टार्ट कर दीजिए। इससे आपकी दिक्कत ठीक हो जाएगी। फिर दूसरा तरीका है आपको अपना जो रिचार्ज है चेक करना है, कहीं आपका रिचार्ज तो ख़त्म नहीं हो गया है, या जो डेली लिमिट मिलती है एक जी बी या दो जी बी वो चेक कर लेना है। हो सकता है वो आपका डेटा ख़त्म हो गया हो। तीसरा तरीका है आपको सेटिंग में जाना है। यहाँ पे आपको मिलेगा नेटवर्क एंड इंटरनेट, इस पर टच करें। यहाँ पे आपको मिलेगा SIM card and mobile network, इस पर टच करें। यहाँ पे आपकी सिम होगी, अब ये आपका बंद है तो इसे चालू करें। सिम होगी, सिम पे टच करें। यहाँ पे इसके बाद आपको मिल जाएगा यहाँ पे रोमिंग, डेटा रोमिंग देख लीजिए, इसे ऑन कर लीजिए। यहाँ पे आपको मिलेगा डेटा यूजेस, इसे आप बहुत ज़्यादा कर दीजिए, करीबन आप इसको सेटिंग में लाके तीन जी बी या चार जी बी कर दीजिए। यहाँ पर डेटा वार्निंग है तो इसे ज़्यादा कर दीजिए, करीबन दस जी बी कर दीजिए, इससे भी दिक्कत आ जाती है। इसके अलावा यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा एक्सेस पॉइंट नेम, इस पर टच करें। यहाँ पे इसे आप रीसेट कर सकते हैं, वरना एक ऐसा तरीका बता रहा हूँ जिससे आपकी दिक्कत ठीक हो जाएगी। आपको सिंपल सेटिंग में आना है, नीचे जाना है, यहाँ पे आपको मिलेगा सिस्टम, इस पर टच करें। यहाँ पे आपको मिलेगा रीसेट ऑप्शन, इस पर टच करें। रीसेट वाईफाई एंड मोबाइल ब्लूटूथ पर टच करें। देखिए यहाँ पे लिखा है मोबाइल डेटा, ब्लूटूथ और वाईफाई से लेकर आपको जो भी दिक्कत होगी ठीक हो जाएगी। रीसेट सेटिंग पर टच करें, अपना पैटर्न लॉक डालिए और आपका यहाँ पे रीसेट करने का ऑप्शन फिर से आ जाएगा। आप इसे रीसेट कर दीजिए, आपका नेट चलने लग जाएगा। वीडियो पसंद आए लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।